हेलो एब्रिवन आज हम योगर्ट लेमन केक बनाएंगे इसके लिए मैंने यहाँ पर 125 ग्राम होल वीट फ्लाव लिया है हाफ टीस्पून बेकिंग सोडा, वन टीस्पून बेकिंग पॉडर, वन एट्थ टीस्पून सॉल्ट अब इन सब को हम अच्छी से छान लेंगे सभी चीजों को छान लेने के बाद अब हम इसमें 100 ग्राम पॉडर शुगर मिलाएंगे और इसे एक बार और मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें 150 ग्राम दगी मिलाएंगे 1 teaspoon lemon juice 140 teaspoon vanilla essence 2 tablespoon oil अब हम इन सब को अच्छी से मिक्स कर लेते हैं सबें चीजों को अच्छी से मिक्स कर लेने के बाद लास्ट में हम इसमें 2 tablespoon गरम दूद एट करेंगे गरम दूद एट करने से केक बहुत ही मॉइस्ट बनता है केक के टीन को थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर लेंगे और थोड़ा से याटे के साथ इसे डस्ट कर लेंगे अब इसमें हम केक का बैटर डालेंगे अब इसे हम pre-heated oven में 180 degree centigrade पर 35-40 मिनिट्स के लिए बेक कर लेंगे 40 मिनिट्स हो गया है केक हमारा अच्छे से बेक हो गया है अब हम इसे ठंड़ा होने देते हैं फिर इसे मोल से बहार निकाल लेंगे अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं योगर्ट लेमन केक तयार है यह बहुती सॉफ्ट और मॉइस्ट बना है इसे आप शाम की चाय के साथ सर्फ कर सकते हैं आइहोप आपको मेरी रैसीपी पसद आई होगी ये दि आपको मेरी रैसीपी पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चानल को सबस्क्राइब कीजिए